इंग्लैंड के खिलाफ पहले वनडे में पाकिस्तान को मिली शर्मनाक हार और उसके बाद पूर्व कप्तान Shahid Afridi ने बड़ा बयान दिया। दरअसल पाकिस्तानी टीम को इंग्लैंड के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले में नौ विकेटों से हार का सामना करना पड़ा है। पाकिस्तान की बल्लेबाजी इस मुकाबले में पूरी तरह से फ्लॉप रही और वो ज्यादा रन नहीं बना पाए। पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तानी टीम सिर्फ एक सौ इकतालीस रन बनाकर ही आउट हो गई। सलामी बल्लेबाज इमाम उल हक बिना खाता खोले ही चलते बने। इसके बाद कप्तान Babar Azam भी एक भी रन नहीं बना सके। फखर जमान के अलावा कोई भी बल्लेबाज बड़ी पारी नहीं खेल पाया। जवाब में इंग्लैंड ने इस लक्ष्य को बाईसवें ओवर में ही एक विकेट खोकर आसानी से हासिल कर लिया। और खास बात यह कि इंग्लैंड की टीम में कई दिग्गज खिलाड़ी तो मौजूद ही नहीं थे, इसके बावजूद उन्होंने पाकिस्तान को आसानी से हरा दिया। पाकिस्तान टीम की इस परफॉर्मेंस के बाद उनकी काफी आलोचना हो रही है। हालांकि Shahid Afridi ने टीम को पूरी तरह से सपोर्ट किया और कहा कि वो वापसी कर सकते हैं। दरअसल मैच के बाद Shahid Afridi ने ट्विटर के जरिए अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने ट्वीट में लिखा, हमें जितना जल्द हो सके इस मैच को भूल जाना चाहिए। मुझे पूरा यकीन है कि पाकिस्तान की टीम इतनी भी बुरी नहीं है। कम ऑन, शनिवार को लॉर्ड्स में होने वाले मैच में वापसी कीजिए। इंग्लैंड की टीम ने जबरदस्त खेल दिखाया। एक नई टीम द्वारा ये टॉप परफॉर्मेंस था। Shahid Afridi ने तो अपनी पाकिस्तानी टीम का सपोर्ट किया, लेकिन जिस तरह से पाकिस्तानी टीम इंग्लैंड की टीम से हारी है, उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के कैसे हाल है। तो आप भी इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखिए, साथ ही जुड़े रहिए Headlines Sports के साथ।